तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार है आप सभी का। कैसे हैं आप लोग? मज़े में? नहीं नहीं, मज़े में नहीं है, टेंशन में है नहीं। चलिए जो भी है, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं history semester 3, ठीक है। सबसे पहले Kolhan University चाईबासा और आपका हिस्ट्री का पेपर semester 3 major paper 5 का आज हम लोग बात करेंगे, ठीक है। मेजर पेपर 4 हमने कर लिया है, आज हम लोग करेंगे मेजर पेपर 5, ठीक है। और ये semester 3 का है। इसमें आपको क्या पढ़ना है मेजर पेपर 5 में, तो देखिए मेजर पेपर 5 में आपको जो पढ़ना है इसको हम लोग, अ, बोलेंगे medieval society of the world, यानी कि विश्व के मध्यकालीन समाज के बारे में, ठीक है। यहाँ पे आपका सिलेबस है और ये सिलेबस के आधार पे मैंने इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर दिया और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रेडी किए हैं। तो चलिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को दे रहा हूँ। टोटल 9 क्वेश्चन है, डेफिनेटली आपके 9 में से 7 क्वेश्चन एग्जाम में भिड़ जाएंगे, ठीक है। क्योंकि एग्जामिनर जो सेट करेगा ना क्वेश्चन, यहीं से सेट करेगा, मतलब इसी को नहीं, सिलेबस सही सेट करेगा और सिलेबस इससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। 7 क्वेश्चन डेफिनेटली मैच कर जाएगा, मतलब आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम से नहीं छूटेगा अगर आप इन सभी क्वेश्चन का आंसर घर से ही करके जाते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन का एग्जाम पैटर्न मालूम है आपका, 75 नंबर का आएगा, ठीक है। 1 मार्क्स वाले 5, 5 मार्क्स वाले 2 और बाकी सभी 15 मार्क्स वाले 4, ठीक है। सबको जानते हैं ना, हाँ। और टाइमिंग 3 आवर, पास करने के लिए चाहिए आपको 30 नंबर, 75 में 30 लाना है। चलिए देखते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, ये सभी आपके 15 मार्क्स वाले हैं और 5 मार्क्स वाले भी हैं दो गो। पहला है इस्लाम धर्म का उदय स्थापना, ठीक है। सबसे पहले इस्लाम धर्म का उदय, फिर इसकी स्थापना और फिर इसका विस्तार किस प्रकार हुआ है समस्त विश्व में, ये बताना है। पैगंबर मोहम्मद हजरत साहब जी के बारे में बताना है, जानना है उनके बारे में, कौन थे, कैसे स्थापना किए, ठीक है। मक्का मदीना के बारे में जानना है, ठीक है। उसके बाद इस्लाम धर्म से संबंधित कुछ, अ, चीज़ें जो कि जैसे कि 5 वक्त का नमाज पढ़ना हो गया, ठीक है। और थोड़ा सा इतिहास जान लीजिएगा, वो वाला क्या बोलते हैं उसको, कु-, कुर्बानी का, ठीक है। तो इन सब का थोड़ा सा इतिहास जान लीजिएगा क्योंकि इसमें आपको काम देगा। अगला हमारा क्वेश्चन है ईसाई धर्म का उदय, स्थापना तथा विस्तार किस प्रकार हुआ, संक्षिप्त में उत्तर दें। इंग्लिश में है कि how did Christianity rise, establish and spread, ठीक है, आंसर ब्रीफली। देखिए इस्लाम धर्म और ईसाई धर्म, ठीक है, दो क्वेश्चन आपका धर्म से रिलेटेड आएगा। और ईसाई धर्म मतलब कि क्रिश्चियन, जो चर्च वगैरह जाते हैं, क्रिश्चियन जो अंग्रेज लोग आए थे, ठीक है। अभी भी भारत में बहुत सारे क्रिश्चियन हैं, मतलब अब उनसे लड़ना नहीं है यार, हैं तो हैं भाई, रहते हैं तो भारत सभी के लिए है, भारत शुरू से ही सबको शरण दे रहा है, ठीक है।
तो इस ईसाई धर्म के बारे में, जो कि विश्व का सबसे ज़्यादा बड़ा धर्म कौन सा है? ईसाई धर्म। सबसे ज़्यादा लोग ईसाई धर्म में हैं पूरे विश्व में, ऑल ओवर इंडिया में सबसे ज़्यादा कैंडिडेट पॉपुलेशन जो है ईसाई धर्म के। <clears throat> तो इसमें आपको ईसा मसीह के बारे में थोड़ा सा जानना होगा विस्तार से, ठीक है। ईसा मसीह कौन थे? यीशु। और फिर उनके कुर्बानी को जानना होगा, मतलब ईसा मसीह को जो मतलब कांटी कील वगैरह ठोक दिया गया था और माथे में भी फिर पूरा एकदम खून से लथपथ, देखे होंगे मूवी, नहीं देखे तो थोड़ा सा देख लीजिएगा, मूवी देख लीजिएगा, वो वहीं से भी सीख जाइएगा। मेन चीज़ है सीखना, मूवी से सीखिए चाहे किताब से सीखे चाहे मुंह से सीखे, ठीक है, कहीं से तो सीखे ना भाई, बस। अगला है हमारा यूरोपीय सामंतवाद की उत्पत्ति किस प्रकार हुई, पहले ये बताना है, फिर आपका विकास किस प्रकार हुआ ये बताना है, और फिर सामंतवाद का अंत कैसे हो जाता है, पतन मतलब होता है अंत, ठीक है, मतलब ख़त्म। तो ये किस प्रकार हुआ पूरा का पूरा प्रोसेस जानना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे तीन क्वेश्चन छिपा है, उत्पत्ति, विकास और पतन, तीन गो किसका, तो यूरोप में सामंतवाद का, ठीक है। इंग्लिश में है कि throw light on the origin and development of European feudalism, write the process of decline of feudalism, ठीक है। हमारे देश में एक बोर्ड है जिस बोर्ड को नाम बोलते हैं आईसीएसई बोर्ड, नाम सुने, आईसीएसई बोर्ड, ठीक है। तो आईसीएसई बोर्ड जो है पूरा का पूरा अपना पैटर्न इंग्लिश में रखता है। तो वहाँ के बच्चे जो भी पढ़ते हैं, जैसे अगर आप आईसीएसई बोर्ड के बच्चे होंगे, मतलब आप तो नहीं होंगे, डेफिनेटली ये है कि मेरा वीडियो 100% आईसीएसई बोर्ड का बच्चा नहीं देखता है, ठीक है, क्योंकि आईसीएसई बोर्ड वाले केवल इंग्लिश जानते हैं, हिंदी जानते ही नहीं है <laughs> उन लोग, बुड़बक लोग, ठीक है। उन लोग को गाली दे दीजिए हिंदी में, गाली दे के आ जाइए। मतलब यह कोई ऐसा देश काहे बना दिया यार भाई, ऐसा बोर्ड जहाँ पे केवल इंग्लिश ही पढ़ो, हिंदी वगैरह का तो नाम ही नहीं है। मतलब घर में अगर हिंदी बोल रहा है तो ठीक, नहीं तो बच्चा हिंदी भी नहीं सीखेगा। भारत में रहकर हिंदी नहीं सीख पाएगा तो वो क्या बोलेंगे, सबसे बड़ी खराबी है आपकी, कुमति है। <laughs> आईसीएसई बोर्ड ऐसा बोर्ड है, ठीक है। चलिए हमारा क्वेश्चन है, यूरोप में धर्म युद्ध के कारण तथा प्रभाव को लिखें। देखिए हमारा यूरोप में जो है धर्म युद्ध छिड़ गया था एक बार, ठीक है, तो क्या कारण था, किन कारणों से धर्म युद्ध हुआ ये बताना है, और उसका प्रभाव क्या पड़ा पूरे के पूरे यूरोप में ये बताना है, ठीक है। Write the cause and effect of religious war in Europe. आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा पांचवा क्वेश्चन है, मध्यकालीन यूरोपीय समाज के तीन वर्गों के बारे में विस्तार से बताइए। देखिए मध्यकाल में यूरोप समाज था, ठीक है, उसमें तीन वर्गों में बढ़ गया था, पादरी था और क्या क्या था, पढ़ लेना है, ठीक है, मैं नहीं बताऊंगा। चलिए, तो पादरी वर्ग था, फिर अभिजात वर्ग था, कुलीन वर्ग, इस तरह से देखिएगा तो बहुत सारा वर्ग में बटा हुआ था, ठीक है, इसके बारे में आपको पढ़ना है। और नेक्स्ट अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें पूछा गया है मध्यकालीन यूरोपीय समाज में, मध्यकाल का जो यूरोपीय समाज था में धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक तथा विज्ञान और प्रौद्योगिकी में क्या भूमिका रही। जो मध्यकाल का यूरोपीय समाज था वहाँ पे देखिएगा तो इन्होंने धर्म पे कैसा रिएक्ट किया, सोशल जो स्ट्रक्चर था इनका समाज का वो कैसा था, इकोनॉमिक में ये कैसे अपना रोजी रोटी चलाते थे, गुजर बसर करते थे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में किन का कितना योगदान दिया, इन सब के चीज़ों के बारे में जानना है, ठीक है। अगला हमारा यहाँ पे मध्यकालीन यूरोपीय समाज में कृषि तथा उद्योग का विकास किस प्रकार हुआ, संक्षिप्त में उत्तर दें, ठीक है। मध्यकाल का जो यूरोपीय समाज है उसमें कृषि का विकास किस प्रकार हुआ ये बताना है सबसे पहले, ठीक है, कि डेवलपमेंट कैसे हुआ एग्रीकल्चर का और फिर उद्योग का। जैसे कृषि आएगा तो उद्योग आएगा, उद्योग आए तो कृषि आएगा, क्यों? क्योंकि दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, ठीक है। कृषि आपको देगा सम्मान और फिर वो आपका मशीन में जाके डेवलप होता है, मतलब जैसे धान उग गया तो उसको काटना उगना, फिर प्रोसेस जाता है, फिर आपका उर्वरक वगैरह बनाना, ठीक है, तो उद्योग। और ये दो चीज़ डेवलप हो गया ना, उद्योग जहाँ डेवलप हो गया वहाँ पे शहर बनना शुरू, जहाँ पे फैक्ट्री लग गया वहाँ पे आपका शहर बनना शुरू हो जाता है, अर्बनाइजेशन, ठीक है, नगरीकरण। अब वहीं से एक अगला क्वेश्चन आता है कि औद्योगिकीकरण, ठीक है, औद्योगिक क्रांति या औद्योगिकरण क्रांति पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। औद्योगिक क्रांति के बारे में सबको पढ़े होंगे क्लास टेन में, ठीक है, औद्योगिक क्रांति तो बस वही है कि write a short note on industrial revolution के बारे में, ठीक है, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जो कि इंग्लैंड में हुआ था, औद्योगिक क्रांति। उद्योग धीरे धीरे बसने लगे थे और धीरे धीरे क्या आज पूरा दुनिया में बस गया है ना, और इसके कारण बहुत सारा खराबी भी होता है। कोल्हान में विशेष रूप से एक फैक्ट्री है सिंहभूम में, uranium factory, Jadugora uranium factory, ठीक है। उसमें क्या होता है कि यूरेनियम नाम यह जो है ना, यह एक खनिज है यूरेनियम, और ये क्या है तो यूरेनियम, यूरेनियम एक जो है एटॉमिक, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, न्यूक्लियर, ठीक है, मतलब एक परमाणु ऊर्जा के रूप में ये आपका काम करता है, ठीक है, यूरेनियम। और रेडी, इसका जो रेडिएशन होता है, मतलब जैसे एक्सरे का रेडिएशन होता है ना, एक्सरे हम लोग करवाते हैं उसका रेडिएशन होता है, उसी तरह से यूरेनियम का भी रेडिएशन होता है। और यूरेनियम का रेडिएशन बहुत डेंजर होता है, जिससे क्या होता है मालूम है, अपंगता आती है, विकलांगता आता है, ठीक है, और पैरालिसिस आता है, साथ में आपका एनसी स्किन कैंसर होता है। तो ये सारे प्रॉब्लम हो रहे हैं सिंहभूम में। इस फैक्ट्री को रोकना है। अगर मैं बड़े लेवल पे गया तो इस फैक्ट्री को या तो रोकूंगा या फिर कुछ ना कुछ तो सॉल्यूशन निकालूंगा जिससे यहाँ के लोगों को प्रॉब्लम ना हो यार। और आप लोग भी डरिए मत, ज़रूरत पड़ा तो मैं सुप्रीम कोर्ट तक जाऊंगा और इसको <laughs> केस भी करूंगा। कुछ ना कुछ तो सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा, नहीं तो फिर जो उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था मालूम है ना, तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को क्या हुआ था, मध्य प्रदेश के भोपाल में यूनियन कार्बाइड नाम की एक फैक्ट्री थी, वहाँ से गैस रिसाव हुआ था और पंद्रह हज़ार लोग मारे गए थे। ठीक है, कुछ इसी तरह से घटना होगा यहाँ पे, फिर हमारे नुकसान होगा, नुकसान हमारा होगा, लोग हमारे मरेंगे। इसलिए भाई हमें ही जागरूक रहना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये जो यूरेनियम फैक्ट्री है बर्बाद कर रही है हम लोगों को, फ़ायदा किसी और को हो रहा है। ठीक है, तो इसको रोकना है। चलिए, पढ़ना केवल इसलिए नहीं है कि सर्टिफिकेट लेना है, पढ़ना इसलिए ताकि हम अपनी सोसाइटी को भी बचा सकें, सोसाइटी में योगदान दे सकें। ठीक है, क्वेश्चन है, शहरीकरण से आप क्या समझते हैं, शहरीकरण की विशेषताओं को बताइए। What do you understand by urbanisation, explain the characteristics of urbanisation. ठीक है, तो ये सारे टॉपिक हैं जो कि आपको कर लेने हैं घर में। नौ को मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, नौ क्वेश्चन बना लीजिएगा। इसका आंसर आप या तो गेस पेपर से या फिर गूगल से, जहाँ से मिले वहाँ से घर में प्रैक्टिस करके नोट करके पढ़ लीजिएगा, डेफिनेटली एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। ठीक है, बाकी PDF मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। इसके बाद एमडीसी का पेपर, सेक का पेपर और आपका एईसी का पेपर दे दूंगा। बाकी सेक का मैथ वाला जो है आप लोग खुद से भी घर में पढ़ा कीजिए, कोई साइंस के टीचर हो तो उनसे भी मैथ का पढ़ लीजिएगा। ठीक है, ओके बाय।